नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने channel Doorstep Education Point पर। उम्मीद करता हूं आप सभी लोग बहुत ही अच्छे होंगे। आज की वीडियो में हम सीटेट के ऑनलाइन फार्म को कैसे भरना है स्टेप बाय स्टेप धीरे धीरे बड़े ही आराम से समझेंगे और आपको भी मैं बताऊंगा कि आप अपना फार्म कैसे भर सकते हैं। घर पर बैठे ही आपको कैफ़े पर जाने की कोई ज़रूरत नहीं है, जिससे आपके पैसे भी बचेंगे और आप अपना फार्म तसल्ली से एकदम सही खुद ही भर पाएंगे। इसके साथ साथ मैं आपको एलिजिबिलिटी के बारे में भी बताऊंगा कि एलिजिबिलिटी क्या है अगर कोई साथी सीटेट का फार्म भरना चाहता है। ये जो परीक्षा होने वाली है, ऑनलाइन फ़ीस आपको कितनी देनी पड़ेगी और ये जो परीक्षा होने वाली है सीटेट की 21 जनवरी को, क्या ये पेपर ऑनलाइन होगा या फिर ऑफलाइन होगा, इसके बारे में भी मैं बताऊंगा। सबसे पहले मैं आपको बता देता हूं कि सीटेट पास करने का बेनिफिट होता क्या है। सीटेट एक केंद्र सरकार द्वारा ली जाने वाली परीक्षा होती है। इस परीक्षा को पास करने के बाद आप स्कूलों में पहली क्लास से लेकर आठवीं क्लास के बच्चों को पढ़ाने के लिए एलिजिबल हो जाते हो। मान लीजिए कि सेंटर की तरफ से जैसे कि केंद्रीय विद्यालय, आर्मी पब्लिक स्कूल हो गए, नवोदय विद्यालय स्कूल हो गए, किसी केंद्र शासित प्रदेश में कोई स्कूल हुआ जैसे कि चंडीगढ़ के सरकारी स्कूल हो गए, अगर यहाँ पर कोई भी वैकेंसी आती है सरकार द्वारा जारी की जाती है तो इन स्कूलों में अप्लाई करने के लिए, टीचर बनने के लिए आपके पास सीटेट का जो सर्टिफिकेट है वो होना चाहिए। सीटेट की जो परीक्षा है, सीटेट का एग्ज़ाम दो भागों में लिया जाता है, या कह सकते हैं कि सीटेट का जो पेपर होता है वो दो तरह का होता है। एक तो होता है सीटेट का पेपर वन, दूसरा होता है सीटेट पेपर टू। जिन साथियों ने डीएलएड की होती है या फिर ईटीटी का कोर्स किया होता है, जेबीटी का कोर्स किया होता है, उन्होंने पास करना होता है सीटेट का पेपर वन। सीटेट का पेपर वन पास करते हैं और जिन साथियों ने बीएड की होती है उन साथियों को पास करना पड़ता है paper two, CTET paper two. Important dates के बारे में भी बता देता हूं कि सीटेट का अगर आप ऑनलाइन फार्म फिल करते हो तो आज मैं 3 नवंबर को ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूं और 3 नवंबर को ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन जो फार्म है वो ओपन हो चुके हैं। आप इनकी वेबसाइट पर जाकर जो फार्म है वो आज से ही अप्लाई कर सकते हैं। कब तक अप्लाई कर सकते हैं? 23 नवंबर तक आप इन फार्म को भर सकते हैं। और आपकी जो एग्ज़ाम है वो कब होगी? आपकी अगर हम परीक्षा की बात करें, आपका जो एग्ज़ाम है वो कंडक्ट करवाया जाएगा 21 जनवरी को। और ये जो पेपर होने वाला है ये पेपर ऑफलाइन ही होगा। इससे पहले आपको याद होगा, इससे पहले भी ऑफलाइन हुआ था और उससे पहले ऑनलाइन पेपर कंडक्ट करवाया गया था सीटेट की तरफ से। बट इस बार क्या होगा, इस बार भी ये जो पेपर है ये ऑफलाइन ही कंडक्ट करवाया जाएगा।
आप देख भी सकते हैं इन्होंने लिखा हुआ है कि 21 जनवरी को संडे को एग्ज़ाम ये कंडक्ट करवाया जाएगा। ऐसा नहीं लिखा इन्होंने कि ऑफलाइन होगा, बट हम अंदाज़ा लगा सकते हैं कि अगर ऑनलाइन पेपर होता तो एक दिन में कंडक्ट करवाना बड़ा ही मुश्किल काम हो जाता। सो ये एक दिन में ही करवाया जा रहा है, वन डे एग्ज़ाम है तो ये ऑफलाइन मोड में ही कंडक्ट करवाया जाएगा। अब बात करते हैं कि कौन साथी इन फार्म को भर सकते हैं। काफ़ी बार जो स्टूडेंट्स होते हैं उनको कन्फ्यूज़न हो जाती है कि हम इसमें फार्म में भर सकते हैं कि नहीं भर सकते। तो जैसे कि लास्ट टाइम इन्होंने क्लैरिफाई किया था, कोई भी पर्सन अगर अपने टीचिंग कोर्स में दाखिला ले चुका है तो वो क्या होता है, एलिजिबल है अपना फार्म भरने के लिए। जैसे मान लीजिए आपने डीएलएड में दाखिला ले लिया है, बीएड में दाखिला ले लिया है, मैटर नहीं करता आपका पिछला रिजल्ट आया है नहीं आया, आपने एग्ज़ाम दिया है नहीं दिया, अगर आपने दाखिला भी ले लिया है तो भी आपका जो सीटेट का पेपर है, सीटेट का सर्टिफिकेट वैलिड माना जाएगा। बट मान लीजिए आप सीटेट का सर्टिफिकेट पास कर लेते हैं बट आप किसी और रिक्रूटमेंट अप्लाई करने जाते हैं तो उस टाइम में आपका जो कोर्स है वो कंप्लीट माना जाएगा, उसके साथ सीटेट का सर्टिफिकेट जो है वो वैलिड माना जाता है। उम्मीद करता हूं इन बातों को आप समझ गए होंगे। अब हम समझते हैं कि इस फार्म को भरना कैसे है। सबसे पहले आपने कहाँ जाना है, आपने जाना है गूगल पर। गूगल पर आपने टाइप करना है सीटेट। जब आप सीटेट टाइप करेंगे और गूगल करेंगे तो आपके सामने सबसे पहले वाली जो वेबसाइट आएगी इस पर आपने क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद आपके सामने ये जो इंटरफेस देखने को मिलेगा, जहां पर मैंने क्लिक किया हुआ है, आप यहां पर देख सकते हैं। आप यहां से यहां पर जाकर अप्लाई फॉर ctet january 2024 पर क्लिक करेंगे। यहां पर क्लिक करने के बाद आप अप्लाई फॉर ctet january 2024 पर क्लिक करेंगे। इसके बाद यहां पर आपसे पूछेगा only registered candidate sign in, कि आपने अगर रजिस्ट्रेशन कर ली है तो आप यहां पर अपना एप्लीकेशन नंबर भरने के बाद, पासवर्ड भरने के बाद, सिक्योरिटी पिन भरने के बाद साइन इन कर सकते हैं। बट हमने यहां पर कोई भी रजिस्ट्रेशन नहीं की तो हम यहां पर न्यू रजिस्ट्रेशन करेंगे। आपके सामने यहां पर दिख रहा है न्यू रजिस्ट्रेशन पर जब हम क्लिक करेंगे आपको यहाँ पर ये फीस के बारे में बताएगा कि अगर आप सिर्फ एक पेपर दोगे तो आपकी जो फीस होगी वो हज़ार रुपये होगी जनरल ओबीसी स्टूडेंट्स के लिए। अगर आप एससी एसटी हैं तो आपकी फ़ीस होगी पाँच सौ रुपये अगर आप सिर्फ एक पेपर देते हैं। अगर मान लीजिए आपने बीएड भी की है, ईटीटी भी की है, पहले तो इन्होंने कह दिया था कि अगर आपने बीएड या फिर बीएड की है तो आप दोनों पेपर दे सकते हैं, बट आपको याद होगा कि सुप्रीम कोर्ट के डिसीजन के बाद अभी कोई भी जो बीएड का साथी है वो पेपर वन नहीं दे सकता। बट कई बार ऐसे स्टूडेंट्स होते हैं जिन्होंने बीएड भी की होती है और डीएलएड भी की होती है, तो वो साथी अगर दोनों पेपर भरेंगे तो उनकी फीस यहाँ पर बारह सौ लगेगी दोनों पेपर के लिए। एक पेपर के लिए हज़ार रुपये, ये मैं जनरल और ओबीसी वालों की बात कर रहा हूँ। एससी एसटी में जो आपकी फ़ीस है वो होगी पाँच सौ रुपये। अगर आप दोनों पेपर भरते हैं तो आपकी फ़ीस होगी छः सौ रुपये। Photographs, signature, number, email ID, marks, ये सारी चीज़ें होनी चाहिए जब जब आप आपका फार्म भरोगे। जैसे कि मैंने यहाँ पर बोला है इनको कि मैंने ये सारी चीज़ें पढ़ ली हैं, तो यहाँ पर मैंने कर दिया tick, I have downloaded information bulletin. ये इसकी बात कर रहे हैं जो मैंने आपके सामने पीडीएफ खोली हुई है। ये मैं टेलीग्राम चैनल पर भेज दूंगा तो आप वहां से भी पढ़ सकते हैं। तो ये सारी इंफॉर्मेशन भरने पढ़ने के बाद आपने क्लिक here to proceed पर क्लिक करना है। इसके बाद आप क्या करेंगे, आप अपना नाम यहाँ पर भरेंगे। नाम भरने के बाद आप अपने पापा का नाम भरेंगे, आप अपने मदर का नाम भरेंगे। मदर का नाम भरने के बाद आप अपनी डेट ऑफ बर्थ फिल करेंगे। डेट ऑफ बर्थ फिल करने के बाद आप अपना जेंडर फिल कर सकते हैं, मेल है या फीमेल है। इसके बाद आप अपनी आइडेंटिटी टाइप, जैसे कि मेरे पास आधार कार्ड है तो मैं यहाँ पर आधार कार्ड की ऑप्शन तो यहाँ पर कहीं दिखाई नहीं दे रही, तो मैं यहाँ पर करूँगा any other valid government identity with photograph, तो मैंने यहाँ पर क्लिक कर देना है। इसके बाद मैं अपने आधार कार्ड का नंबर यहाँ पर फिल कर दूंगा। उसके बाद मैं अपना यहाँ पर एड्रेस फिल कर दूंगा कि मेरी लोकेलिटी, कंट्री, स्टेट, डिस्ट्रिक्ट कौन सा है, पिन कोड कौन सा है, मेरी ईमेल आईडी क्या है, मेरा कंफर्म जो ईमेल आईडी है उसको दोबारा भर दूंगा। ये सारी इन्फॉर्मेशन भरने के बाद मैं अपना मोबाइल नंबर यहाँ पर भर दूंगा। मोबाइल नंबर एक बार भरने के बाद दोबारा आपको अपना मोबाइल नंबर भरना पड़ेगा। इसके बाद मैं इस स्पेस को खाली छोड़ दूंगा। यहाँ पर पूछा जा रहा है लैंडलाइन नंबर, तो मैं यहाँ पर कुछ नहीं भरूंगा। मेरा एड्रेस जो है परमानेंट और कॉरेस्पॉन्डेंस एड्रेस सेम है, तो मैं यहाँ पर सारा कुछ भरने के बाद यहाँ पर टिक करूंगा। जब मैंने यहाँ पर टिक कर दिया, इसके बाद आपसे पासवर्ड पूछेगा। पासवर्ड इसलिए पूछेगा क्योंकि आपका एप्लीकेशन नंबर जनरेट होने के बाद आप लॉगिन कैसे करोगे, तो आपको यही पासवर्ड यूज़ करके आपको लॉगिन करना पड़ेगा। तो जैसे कि आप अपना यहाँ पर नाम लिख सकते हैं, नाम आपका जो पहला अक्षर होगा नाम का वो बड़ा आप कर देना, कैपिटल कर देना। बाकी नाम लिखने के बाद आप एट द रेट एक दो तीन ऐसे लगा दोगे तो आपका जो पासवर्ड होगा वो क्रिएट हो जाएगा, क्योंकि इन्होंने यहाँ पर बोला हुआ है कि आपको पासवर्ड रखने के लिए ये सारी कंडीशन फॉलो करनी पड़ेंगी। तो आप क्या रख सकते हैं पासवर्ड, जैसे कि आप अपना नाम लिखने के बाद एट द रेट एक दो तीन रख देंगे तो वो आसानी से पासवर्ड उठा लेगा। उसके बाद आप कोई भी सिक्योरिटी क्वेश्चन रख सकते हैं, जैसे कि यहाँ पर इन्होंने लिख दिया है कि आप कौन सी वेबसाइट रेयरली विजिट करते हो, तो मैं यहाँ पर लिख दूंगा यूट्यूब। इसके साथ ही आप यहाँ पर अपना सिक्योरिटी पिन भरने के बाद सबमिट पर करेंगे। तो मैं अभी जल्दी से ये सारी इन्फॉर्मेशन फिल करने के बाद सबमिट बटन पर आपको क्लिक करके बताता हूँ कि आगे यहाँ पर क्या पूछा जाएगा।
मैंने इस पेज की सारी जानकारी भर दी है और यहाँ पर आपको प्रीमाइसेस नंबर भी भरना पड़ेगा। प्रीमाइसेस नेम जो भी है आपको भरना ही पड़ेगा। अगर आप इन सारी चीज़ों को नहीं भरोगे तो आपका फार्म आगे नहीं जाएगा। और यहाँ पर सब लोकेलिटी लिखी हुई है, अगर आप इसको खाली भी छोड़ोगे फिर भी बात बन जाएगी। बाकी आपको कोई भी जो कॉलम दिखाई दे रहा है ये खाली नहीं होना चाहिए इस कॉलम को छोड़कर। यहाँ पर आप मेरी ईमेल आईडी भी देख सकते हैं, नंबर भी देख सकते हैं। मान लीजिए आपको फार्म भरने में कोई समस्या आती है तो आप इन नंबरों पर मुझे मैसेज भी कर सकते हैं। इसके बाद आपने करना क्या है, जब आपने ये सारी चीज़ें भर ली, पासवर्ड भर लिया, सिक्योरिटी क्वेश्चन फिल कर लिया, सिक्योरिटी आंसर भरने के बाद अब हम सबमिट पर क्लिक करेंगे। सबमिट पर क्लिक करने के बाद देखते हैं आगे कौन सी चीज़ें आपसे मांगी जाती हैं। जब आप सबमिट पर क्लिक कर देते हैं तो आपसे पूछा जाएगा, जैसे मैंने यहाँ पर आपको पेज दिख रहा होगा, यहाँ पर लिखा हुआ है कि आपने जो इन्फॉर्मेशन भरी है आप इसको एक बार वेरीफाई कर लो। वेरीफाई करने के बाद आप सबमिट और सेंड ओटीपी पर क्लिक करेंगे। जैसे कि मैंने इसको क्लोज कर दिया। क्लोज करने के बाद मुझसे ये पूछ रहा है कि मैंने अपना नाम चेक किया। अभी मैं ऊपर करूंगा तो वहाँ पर मेरा नाम लिखा होगा, मेरे फादर साहब का नाम लिखा होगा, मेरी मदर का नेम लिखा होगा, डेट ऑफ बर्थ लिखी होगी, जेंडर होगा, एड्रेस होगा, मोबाइल नंबर होगा और ईमेल आईडी लिखी होगी। जब मैंने यहाँ पर टिक कर दिया मतलब मैंने सारी चीज़ें चेक कर ली हैं। इसके बाद मैं यहाँ पर लिख दूंगा एग्री कि मैं यहाँ पर ठीक है सहमत हूँ जो भी आपने कहा है। इसके बाद सबमिट एंड सेंड ओटीपी पर मैं क्लिक कर दूंगा। इसके बाद आपसे पूछा जाएगा कि आप सच में सबमिट करना चाहते हैं, तो मैं कह दूंगा बिल्कुल। मैं यहाँ पर अब यस पर क्लिक करूंगा। अगर मान लीजिए आप कोई गलती कर चुके हैं ऊपर वाले फार्म में, तो यहाँ पर आप एडिट रजिस्ट्रेशन फार्म पर क्लिक करके करने के बाद आप जो भी इंफॉर्मेशन आपने भरी है उसमें करेक्शन करना चाहते हैं वो कर सकते हैं, क्योंकि बाद में आपको करेक्शन का जो मौका है वो मिल तो जाता है, बट आप कोशिश करिए कि आप कोई भी गलती ना करें। तो मैं यहाँ पर सबमिट एंड सेंड ओटीपी पर क्लिक करने के बाद यस पर क्लिक कर रहा हूँ। सबमिट पर क्लिक करने के बाद मेरे पास एक ओटीपी रिसीव हो चुका है। थोड़ा टाइम लग रहा है, हो सकता है कि ये जो प्रॉब्लम है बाद में सॉल्व कर दी जाए, बट फिलहाल जो ओटीपी रिसीव करने में थोड़ा समय लग गया, मेरे को रीसेंड ओटीपी पर क्लिक करना पड़ा। तो मैं अभी यहाँ पर ओटीपी फिल करूँगा। ओटीपी फिल करने के बाद हम यहाँ पर सबमिट रजिस्ट्रेशन फार्म पर क्लिक करेंगे। सबमिट पर क्लिक करने के बाद आपका रजिस्ट्रेशन जो फार्म है, एप्लीकेशन नंबर है, वो जनरेट हो जाएगा और आपका जो एप्लीकेशन नंबर है आपको यहाँ भी शो करेगा, आपका नाम यहाँ दिखाई देगा और आपका जो एप्लीकेशन नंबर है वो भी आप यहाँ पर चेक कर सकते हैं। उसके बाद आप क्या करेंगे, यहाँ पर लिखा हुआ है कि रजिस्ट्रेशन फार्म आपने फिल कर लिया है। इसके बाद आप एप्लीकेशन फार्म को भरेंगे। एप्लीकेशन फार्म को भरने के लिए आप क्या आप कहाँ पर क्लिक करेंगे, कंप्लीट एप्लीकेशन फार्म पर हम यहाँ पर क्लिक करने वाले हैं और आप हम समझेंगे कि कौन सी जो चीज़ें हैं वो मांगी गई हैं और हम कैसे उन चीज़ों को भर सकते हैं। सो सबसे पहले मैं यहाँ पर कंप्लीट एप्लीकेशन फार्म पर क्लिक करके बताता हूँ। यहाँ आपको पर्सनल डिटेल भरनी पड़ेगी, apply for and examination city detail भरनी पड़ेगी, क्वालिफिकेशन डिटेल्स भरनी पड़ेगी, अपने फ़ोटो और सिग्नेचर अपलोड करने पड़ेंगे। उसके बाद फाइनल सबमिट करने के बाद आप अपनी फ़ीस सबमिट करवाते हैं तो आपका फार्म जो सबमिट हो जाएगा और आप प्रिंट आउट भी ले सकते हैं। सबसे पहले हम पर्सनल डिटेल से शुरू करेंगे कि हमने ये फार्म कैसे भरना है। तो मैं यहाँ पर पर्सनल डिटेल पर क्लिक करने वाला हूँ, आप देख सकते हैं। पर्सनल डिटेल में आपको अपना नाम आप देख सकते हैं। नाम देखने के बाद आप अपनी डेट ऑफ बर्थ यहाँ से चेक कर सकते हैं। उसके बाद आप अपना जेंडर देख सकते हैं, आप अपना आप अपने फादर का नाम यहाँ पर सही कर सकते हैं। मदर का नेम सही करने के बाद आपसे नेशनलिटी पूछी जाएगी, जैसे मैंने यहाँ पर इंडियन क्लिक कर दिया है। इसके बाद आपसे कैटेगरी पूछी जाएगी, कैटेगरी आपने यहाँ पर फिल कर देनी है। कैटेगरी फिल करने के बाद आप यहाँ से पूछा जाएगा कि पर्सन विद बेंचमार्क डिसेबिलिटी, क्या आप स्पेशल हैं या फिर आप पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट हैं, तो आप उस अकॉर्डिंग यहाँ पर फिल कर सकते हैं। जैसे कि मैं नहीं हूँ तो मैं यहाँ पर नो फिल कर देता हूँ। उसके बाद यहाँ पर आपसे पूछा जाएगा कि आरपीडब्ल्यूडी एक्ट के अकॉर्डिंग अगर आपको किसी स्क्राइब की ज़रूरत है, किसी और लिखने वाले की ज़रूरत है, एग्ज़ाम के टाइम में आप नहीं लिख सकते, तो आप यहाँ पर यस नो कर सकते हैं। मुझे कोई ज़रूरत नहीं, तो मैंने यहाँ पर नो क्लिक कर दिया। उसके बाद आपसे पूछा जाएगा एम्प्लॉयमेंट स्टेटस कि आप नौकरी करते हैं या फिर नहीं करते, तो मैं यहाँ पर यहाँ फिल कर देता हूँ कि मैं बिल्कुल यहाँ पर नौकरी करता हूँ, तो एज अ टीचर यहाँ पर जो ऑप्शन आएगी मैं उसको फिल कर दूँगा। जैसा कि आप देख सकते हैं एम्प्लॉयड एज अ टीचर, तो मैंने यहाँ पर ये फिल कर देना है। उसके बाद मैंने यहाँ पर जो यहाँ पर सिक्योरिटी पिन दिया हुआ है वो फिल कर दूंगा। उसके बाद यहाँ पर मैं सबमिट पर क्लिक कर दूंगा। जब आप सेव एंड नेक्स्ट पर क्लिक करते हैं तो आपसे फिर पूछा जाएगा कि आप सबमिट करना चाहते हैं इसको, फिर आपने यहाँ पर यस कर देना है। नेक्स्ट पेज पर आपसे पूछा जाएगा कि आप कौन से एग्ज़ाम के लिए अप्लाई करने जा रहे हैं। जैसे कि मैं तो हूं बीएड होल्डर, अगर मैं बीएड होल्डर ना होता तो यहाँ पर पेपर वन क्लिक कर देता। हो सकता है कि आप में से काफ़ी सारे साथियों ने बीएड भी की हो, डिप्लोमा भी किया हो, तो आप यहाँ पर बोथ पर क्लिक कर सकते हैं। बट जिन साथियों ने डीएलएड का कोर्स किया हुआ है वो पेपर वन पर ही क्लिक करेंगे। ध्यान से इस फार्म को बड़े ही ध्यान से भरना, क्योंकि कई बार साथी इस फार्म को गलती से भर देते हैं, जिसके बाद उनको एग्जाम के टाइम काफ़ी ज़्यादा समस्याएं आती हैं और उनका जो छः महीने या फिर साल हैं वो भी वेस्ट हो जाते हैं। तो हमने यहाँ पर, जैसे कि मैं हूँ बीएड होल्डर, मैंने बीएड की है, तो मैं पेपर टू के लिए फार्म डालूंगा, तो मैंने यहाँ पर क्लिक कर दिया। जब मैंने यहाँ पर ये भर दिया कि मैं पेपर टू के लिए फार्म भर रहा हूँ, क्लास छठी से लेकर आठवीं कक्षा के बच्चों को पढ़ाने के लिए। इसके बाद मुझसे लैंग्वेज पूछेगा। कई बार जो लैंग्वेज में जो काफ़ी सारे साथी होते हैं उनको बहुत ज़्यादा समस्याएं आती हैं कि हमारे जो पंजाब के जो स्टूडेंट हैं वो पूछते हैं कि सर हम पहले पंजाबी भरें या हिंदी भरें या अंग्रेजी भरें। तो मैं आपको दोस्तों बता दूं, आप पंजाबी, हिंदी, अंग्रेजी इन तीनों में से कोई भी लैंग्वेज को चूज़ कर सकते हैं। आप पंजाबी हिंदी भी कर सकते हैं, हिंदी पंजाबी भी कर सकते हैं, इंग्लिश पंजाबी भी कर सकते हैं, पंजाबी इंग्लिश भी कर सकते हैं, हिंदी इंग्लिश भी कर सकते हैं और इंग्लिश हिंदी भी कर सकते हैं। बट ध्यान रहे, आपने जो इंग्लिश है वो हमेशा सेकंड लैंग्वेज ही चूज़ करनी है, क्योंकि अगर आप इंग्लिश को फर्स्ट लैंग्वेज चूज़ करते हैं तो इंग्लिश जो होती है वो थोड़ी सी मुश्किल देखने को मिलती है पेपर वन में। सो आपने पेपर वन में नहीं इंग्लिश भरना है, पेपर टू में आप इंग्लिश भरेंगे। पेपर वन में आप चाहे तो पंजाबी भर दें, जैसे कि मैं यहाँ पर पेपर वन में पंजाबी भर दूंगा और यहाँ पर मैं पेपर टू में इंग्लिश भरने जा रहा हूँ। वैसे काफ़ी सारे स्टूडेंट पूछते हैं कि सर सर अगर हम पंजाबी लैंग्वेज वन में भरते हैं और लैंग्वेज टू में अगर हिंदी भर दे तो क्या हमारा जो पेपर है वो वैलिड माना जाएगा? बिल्कुल माना जाएगा। पेपर अगर टू में भी अगर आप हिंदी भरेंगे, पेपर वन में पंजाबी भरेंगे, फिर भी आपका जो पेपर होगा वो वैलिड माना जाएगा। बट मैं यहाँ पर चलो इंग्लिश भर देता हूँ। इंग्लिश भरने के बाद अब मैं यहाँ पर minimum educational qualification for class six to eighth इन्होंने पूछा है कि आप जो फार्म भर रहे हो, आप जिसमें अप्लाई कर रहे हो, आपका मिनिमम क्वालिफिकेशन है आपके पास। और इन्होंने यहाँ पर ऑप्शन दी हुई है एक से लेकर आठ तक। मैं आपको सभी समझा देता हूँ सब में क्या लिखा हुआ है। पहली ऑप्शन में इन्होंने लिखा हुआ है कि ग्रेजुएशन की हुई है और आपने पास कर लिया है, या फिर आप फाइनल ईयर में हैं डिप्लोमा इन एलिमेंट्री एजुकेशन में, जो भी यहाँ पर नाम बोला जाता है कि आपने डिप्लोमा किया हुआ है इसमें एजुकेशन में, तो आपने ये भरना है, या फिर एटलीस्ट 50% मार्क्स इधर इन ग्रेजुएशन और in post graduation and passed और appearing in final year of bachelor of education, कि आपने 50% नंबरों से ग्रेजुएशन पास की है या फिर आपने पोस्ट ग्रेजुएशन पास की है। इसके बाद आपने साथ में आप बीएड में या तो पास हो चुके हैं या तो आप फाइनल ईयर में हैं। इसके बाद आपसे थर्ड ऑप्शन में कहा कहा जा रहा है कि आपने ग्रेजुएशन में कम से कम 45 नंबरों से आपने ग्रेजुएशन पास की है और उसके बाद आपने या तो बैचलर ऑफ एजुकेशन पास कर ली है या तो आप फाइनल ईयर में हो, अगर हम बात करते हैं बीएड की। उसके बाद इन्होंने कहा हुआ है कि आप सीनियर सेकेंडरी, कि आप ट्वेल्थ क्लास आपने पास कर ली है लगभग 50% नंबरों से, और अभी आप चार साल का जो कोर्स होता है बीएड का, बैचलर इन एलिमेंट्री एजुकेशन, आप उसमें या तो अपीयर हो रहे हैं या फिर आप फाइनल ईयर में हैं या फिर पास हो चुके हैं। पांचवें ऑप्शन में आपसे कहा जा रहा है कि सीनियर सेकेंडरी और इट्स इक्विवेलेंट, कि आपने या तो ट्वेल्थ का क्लास पास करने के बाद आप या तो अपीयर हो रहे हैं या फिर आप कह सकते हैं कि पास कर ली है बीए, बीएससी, बीएड, जो भी इन्होंने इंटीग्रेटेड कोर्स की बात की है। उसके बाद सिक्स्थ ऑप्शन में बताया गया है कि ग्रेजुएशन विद एटलीस्ट 50% नंबर की आपने 50% नंबर ग्रेजुएशन में लिए हैं और आपने या तो पास कर लिया है या तो आप अपियरिंग में हो, होंगे बीएड स्पेशल एजुकेशन में, फिर भी आप फॉर्म को भर पाएंगे। सेवन्थ ऑप्शन में लिखा हुआ है कि किसी भी कैंडिडेट जिन्होंने बीएड का जो प्रोग्राम है या तो वो उन्होंने क्वालिफाई कर लिया है या तो उन्होंने किसी भी कोर्स में दाखिला लिया हुआ है, वो भी इस फॉर्म को भर पाएंगे अकॉर्डिंग टू पॉइंट सेवन। इसके बाद इन्होंने लास्ट में जो एट्थ पॉइंट है इसमें इन्होंने कहा है कि पोस्ट ग्रेजुएशन में कम से कम पचवंजा, पचपन प्रतिशत नंबर आपके होने चाहिए या फिर इसके बराबर का आपने ग्रेड या फिर आप अपीयर हो रहे हैं बीएड एमएड की इन्होंने बात की है, जो भी आपका थ्री ईयर का इंटीग्रेटेड कोर्स इन्होंने इसकी बात की है, वो साथ ही यहाँ पर क्लिक करेंगे। तो जैसे मैंने यहाँ पर किया, क्या किया है मैंने, जैसे कि यहाँ पर दो साल का जो कोर्स होता है वो मैंने पास किया हुआ है, क्योंकि मैंने दो साल वाला कोर्स किया हुआ है और मेरी बीएड भी कंप्लीट हो चुकी है, तो मैं यहाँ पर कौन-कौन से जो ऑप्शन है वो भर सकता हूँ। वैसे मैं आपको बता रहा हूँ कि हमने भरना तो एक ही होता है, बट मैं यहाँ पर दूसरी ऑप्शन को भी भर सकता हूँ। इन्होंने बोला है कि पचास प्रतिशत नंबर हैं, बिल्कुल हैं। इसके बाद इन्होंने कहा है कि पोस्ट ग्रेजुएशन में हो या तो आपके ग्रेजुएशन में नंबर होने चाहिए। इसके बाद आप बीएड में या तो अपीयर हो रहे हैं या फिर आपने फाइनल में हो, ठीक है, मतलब आपने पास कर लिया है या फिर आप अपीयरिंग में हो, हम ये भी भर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पर ऑप्शन नंबर थ्री के लिए भी एलिजिबल हूँ क्योंकि ग्रेजुएशन है, ठीक है, इसमें पैंतालीस प्रतिशत नंबर होने चाहिए। उसके बाद आप या तो बीएड में पास, बीएड को पास कर चुके हो या फिर आप अपीयरिंग में हो। इसके बाद आप ऑप्शन नंबर जैसे कि फाइव है, ये चार साल वाला कोर्स है, वो तो मैंने नहीं किया, जिन साथियों ने चार साल वाला कोर्स किया होगा वो यहाँ पर भर सकते हैं। और ऑप्शन नंबर सात अगर देखेंगे ना तो इसके अकॉर्डिंग जहां तक मैं समझ पा रहा हूं इन, इसमें इन्होंने यही बात कही है कि कोई भी पर्सन वो पहले सेमेस्टर में हो, पहले साल में हो, अगर उसने बीएड का या फिर किसी भी टीचिंग के कोर्स में उन जो कि एनसीटीई रिकॉग्नाइज्ड कोर्स होते हैं जितने भी, अगर किसी भी पर्सन ने उसमें दाखिला ले लिया है तो वो पर्सन क्या हो सकता है, इस फार्म को भर सकता है। तो मैं यहाँ पर सिंपली ऑप्शन नंबर टू पर कर देता हूँ या फिर थ्री पर, जैसे कि चलो यहाँ पर मैं ऑप्शन नंबर थ्री ही चूज़ कर लेता हूँ। तो ये सारी चीज़ें समझने के बाद मैं यहाँ पर क्या करूँगा, minimum education qualification for paper, यहाँ पर मैं यहाँ पर थ्री पर मैंने क्लिक कर दिया। और जो साथी पेपर वन वाले हैं वो भी इस चीज़ को थोड़ा सा ध्यान से देख सकते हैं। मैंने स्पेशली बीएड वालों का ही बताया है, तो आप अगर पेपर वन चूज़ करोगे तो आपकी भी ऑप्शन कुछ इस तरह के ही देखने को मिलेंगे, लगभग लगभग कह सकते हैं सेम ही होंगी। तो आप पढ़कर थोड़ा सा देखकर भर सकते हैं। वैसे कोई मैटर नहीं करता कि आप यहाँ पर क्या भर रहे हैं, क्योंकि जब आपका पी सी टेट का सर्टिफिकेट आएगा यहाँ वहाँ पर ऐसी कोई भी बात मेंशन नहीं होती, ये जस्ट एक फॉर्मेलिटी होती है जब आप ऑनलाइन फार्म को भरते हैं। अब यहाँ पर आपसे सब्जेक्ट पूछा जा रहा है। कई बार जो एसएसटी वाले जो स्टूडेंट्स होते हैं वो मैथ साइंस गलती से भर देते हैं। अगर गलती से भर देंगे तो उनका जो सर्टिफिकेट बनकर आएगा या फिर पेपर देने जाते हैं वो बिल्कुल ही काम का नहीं होगा। तो यहाँ पर जैसे कि मैं एसएसटी वाला स्टूडेंट हूँ तो मैं यहाँ पर एसएसटी कर दूंगा सोशल साइंस। फिर इन्होंने यहाँ पूछा कि क्वालिफाइंग एग्जाम कौन सा है, कि मैंने डिप्लोमा किया है या फिर डिग्री की है। बीएड की डिग्री होती है, तो मैं यहाँ पर डिग्री इन एजुकेशन यहाँ पर क्लिक कर दूंगा। तो मैंने इस पर क्लिक करने के बाद अब यहाँ पर मुझसे पूछा जा रहा है कि भाई आप कौन से सिटी को चूज़ करना चाहोगे जब आप एग्ज़ाम देने जाओगे। तो यहाँ पर फर्स्ट ऑप्शन है exam city, city one choice, तो मैं यहाँ पर चंडीगढ़ चूज़ कर दूंगा। चंडीगढ़ चूज़ नहीं करूंगा, मैं पंजाब चूज़ करूंगा। पंजाब चूज़ करने के बाद अभी यहाँ पर एग्ज़ाम सिटी पूछा जा रहा है मेरे से। एग्ज़ाम सिटी में इन्होंने मेरे को यहाँ पर तीन ऑप्शनें दी हुई हैं कि अमृतसर, बठिंडा या फिर जलंधर। चलो मैं यहाँ पर बठिंडा चूज़ कर देता हूँ। दूसरे नंबर पर इन्होंने फिर से सेकंड सिटी पूछी, तो मैं यहाँ मैंने यहाँ पर फिर से पंजाब फिल कर दिया। पंजाब फिल करने के बाद एग्ज़ाम स्टेट उन्होंने यहाँ पर पूछी है और यहाँ पर एग्ज़ाम सिटी पूछी है, तो मैंने यहाँ पर जलंधर फिल कर दिया। जलंधर फिल करने के बाद मैंने यहाँ पर एग्ज़ाम स्टेट थर्ड इन्होंने सिटी पूछी है, तो मैंने यहाँ पर फिल कर दिया पंजाब। इसके बाद मैंने यहाँ पर फिल कर दिया। सो मैंने आपके सामने यहाँ पर जो एग्ज़ाम सिटीज़ हैं वो मैंने चूज़ कर दी हैं। जैसे पंजाब में इन्होंने मेनली तीन ही सिटीज़ दिखाई हुई हैं। पता नहीं अभी मैं स्टार्टिंग में फर्स्ट बार फॉर्म फिल कर रहा हूँ इसलिए कुछ ऐसा टेक्निकल ग्लिच है या फिर पता नहीं क्या प्रॉब्लम है, बट मुझे यहाँ पर फिलहाल सिर्फ तीन सिटीज़ ही शो कर रहा है, जैसे कि बठिंडा, जलंधर और अमृतसर, जो कि मैंने ऑलरेडी फिल कर दी है। इसके बाद मैंने चंडीगढ़ यूटी पर भी यहाँ पर क्लिक करने के बाद चंडीगढ़ की जो ऑप्शन थी वो मैंने फिल कर दी है। इसके बाद मैं यहाँ पर सिक्योरिटी पिन करने फिल करने के बाद सेव एंड नेक्स्ट बटन पर क्लिक करने वाला हूं। अब आप नेक्स्ट पेज पर आपको ये सारी चीज़ें पूछी जाएंगी। और दोस्तों जो मैंने आपको सेंटर दिखाए थे, इन्होंने अपने फार्म में भी बताया हुआ है कि आपको यही सेंटर कुछ देखने को मिलते हैं। तो मैंने जस्ट अभी चेक ही किया था कि पंजाब में इन्होंने तीन सेंटर ही दिखाए हैं, जैसे पंजाब में अमृतसर, बठिंडा और जलंधर, और इसके साथ साथ इन्होंने एक चंडीगढ़ जो यूटी है आप वो भी भर सकते हैं। तो आपने ये तीन फार तीन ऑप्शन जो है वही आपको भरनी पड़ेंगी। इसके बाद आपसे पूछा जा रहा है कि आपका पास स्टेटस क्या है, तो मैंने यहाँ पर लिख दिया है कि मैं पास हो चुका हूँ। आपने मैंने मेरे से पूछा जा रहा है कि मैंने कब ये पास किया, तो मैंने यहाँ पर लिख दिया कि दो हज़ार बीस में मैंने अपनी जो बीएड थी वो मैंने पास की थी। फिर उन्होंने कोर्स का नेम पूछा, मैंने लिख दिया यहाँ पर जो भी ऑप्शन अवेलेबल है मैंने वो भर दी कि एजुकेशन या एलिमेंट्री एजुकेशन। इसके बाद बोर्ड या फिर यूनिवर्सिटी नेम इन्होंने पूछा है, तो मैं यहाँ पर क्या करूँगा, अपनी जो भी यूनिवर्सिटी थी, यूनिवर्सिटी तो मेरी पंजाबी यूनिवर्सिटी पटियाला थी, बट मैंने यहाँ पर Desh Bhagat Pandit Chetan Dev government college of education से की थी, तो मैंने यहाँ पर यही फिल कर दिया। जब मैं यहाँ पर फिल कर दिया मैंने ये, तो आपसे रिजल्ट मोड पूछ रहा है कि आपका रिजल्ट मोड कैसा है, परसेंटेज है या फिर सीजीपीए है, तो मैंने यहाँ पर लिख दिया परसेंटेज है। इसके बाद इन्होंने आपका जो इंस्टीट्यूट था उसका पिन कोड पूछा है, तो मैं यहाँ पर जस्ट गूगल कर लूँगा कि Desh Bhagat Pandit Chetan Dev government college of education का पिन कोड क्या है। तो गूगल करने के बाद मेरे को यहाँ पर सारी जानकारी मिल चुकी है कि इस कॉलेज का जो जो कॉलेज है यहाँ पर इसका पिन कोड क्या है। तो मुझे जो भी जानकारी गूगल से मिली है या फिर आपको पिन कोड का पता ही होगा, तो मैंने यहाँ पर इसको ही कॉपी करने के बाद वहाँ पर ले जाकर पेस्ट कर दिया जो भी यहाँ पर पिन कोड था। तो मैंने यहाँ पर जाकर इंस्टीट्यूट का जो पिन कोड है वो मैंने पेस्ट कर दिया। इसके बाद मैं सिक्योरिटी पिन पर भरने के बाद सेव एंड नेक्स्ट पर क्लिक कर दूंगा। अभी यहाँ पर मेरे से नंबर भी पूछे जा रहे हैं कि आपके यहाँ पर कितने नंबर आए थे, टोटल नंबर में से कितने मार्क्स आपके आए हैं, परसेंटेज यहाँ पर अपने आप ही शायद कैलकुलेट कर ली जाएगी। तो मैं यहाँ पर ये नंबर भी फिल कर देता हूँ। सो यहाँ मैंने अट्ठारह में से अठारह सौ में से चौदह चौंसठ जितने भी नंबर यहाँ पर आए थे मैंने वो यहाँ पर फिल कर दिए हैं। तो यहाँ पर परसेंटेज अपने आप ही कैलकुलेट हो चुकी है। इसके बाद हम यहाँ पर सेव एंड नेक्स्ट पर क्लिक कर देंगे। सबमिट करने के बाद, सेव एंड नेक्स्ट करने के बाद आपसे फोटोग्राफ अपलोड करने को कहेगा। तो आपने यहाँ पर सौ दस के बी से लेकर दो सौ के बी के बीच में आपकी जो फो, फो, पासपोर्ट साइज़ की जो फ़ोटो होती है वो आपने अपलोड कर देनी है। तो जैसे कि मैंने वो जो फाइल्स थी पहले ही सेव करके रखी हुई हैं, तो जैसे कि मैंने यहाँ पर अपनी जो फ़ोटो थी वो मैंने अपलोड कर दी। फ़ोटो अपलोड करने के बाद मैंने यहाँ पर नेक्स्ट कर दिया, अपलोड पर यहाँ पर मैंने क्लिक कर देना है। जब मैं यहाँ पर अपलोड पर क्लिक करूँगा, यहाँ पर आ गया इमेज फाइल अपलोडेड सक्सेसफुली। अभी आपको फोटो नहीं शो करेगा, यहाँ पर लिखेगा click here to view uploaded document. इसके बाद मैं यहाँ पर अपने जो सिग्नेचर हैं इसको भी अपलोड कर दूंगा। यहाँ पर मैंने ऑलरेडी सिग्नेचर जो थे इसको भी यहाँ पर इनका जो साइज़ है वो छोटा करके रखा हुआ है, तो मैंने यहाँ पर ये भी अपलोड कर दिया। आपके जो सिग्नेचर हैं वो चार के बी से लेकर तीस के बी के बीच में होने चाहिए। अगर आपके पास कोई बड़ी साइज वाली फ़ोटो है तो आपका आप उसका साइज भी घटा सकते हैं। तो मैं यहाँ पर अभी अपलोड करके सेव एंड नेक्स्ट पर क्लिक करूँगा। अभी आप देख सकते हैं कि यहाँ पर दोनों जो फाइल्स हैं वो अपलोड हो चुकी हैं। इसके बाद यहाँ पर जो भी सिक्योरिटी पिन होगा मैं यहाँ पर करूँगा, जो भी यहाँ पर लिखा हुआ है इसको टाइप करने के बाद अभी मैं यहाँ पर नेक्स्ट पर क्लिक करने वाला हूँ। तो अभी आप देख सकते हैं सेव एंड नेक्स्ट पर मैंने क्लिक कर दिया। अभी ये आपसे फिर पूछेगा कि आप सच में ये डॉक्यूमेंट सबमिट करना चाहते हैं। लास्ट में आपसे ये पूछेगा कि आपने जो फार्म भरा हुआ है आप इसको एक बार दोबारा से देख लीजिए, आपने जो गलतियां की हैं या फिर नहीं भी की हैं, आप अगर सारी चीज़ों को पढ़ लेंगे फिर आपने वहां पर टिक करने के बाद फाइनल सबमिट कर देना है। सो मैं यहाँ पर क्लोज करने वाला हूँ। सो ऊपर जो भी इंफॉर्मेशन दी हुई थी मैंने सारी देख ली है, मैंने सभी सभी अच्छे से देख लिया है कि जो भी मैंने भरा था वो सब अच्छे से सब कुछ सही है। अब यहाँ पर मैं अपना my name, my father name, my mother name, category, gender, date of birth, Person person with disability, examination city, apply for contact detail, सारी डिटेल चेक कर ली है मैंने, यहाँ पर टिक कर दिया है। अभी मैं यहाँ पर एग्री पर जब क्लिक करूँगा, फाइनल सबमिशन ऑफ एप्लीकेशन पर क्लिक करने वाला हूँ। इसके बाद आपसे फिर पूछेगा यस नो, मैंने यहाँ पर अब ये आपको यहाँ पर कहेगा कि आप अपनी ईमेल आईडी को वेरीफाई करें। ईमेल आईडी को वेरीफाई करने के बाद आप अपनी फ़ीस को पे करें। उसके बाद आपका जो फार्म होगा वो आप क्या कर सकते हैं, उसको प्रिंट कर सकते हैं और आपका जो फार्म है वो अच्छे ढंग से भर दिया जाएगा। सो आप देख सकते हैं यहाँ पर मैंने अपनी ईमेल आईडी भरी हुई है। इसके बाद मैं आपके सामने ही यहाँ पर सिक्योरिटी पिन फिल करूँगा। उसके बाद यहाँ पर मैं सबमिट पर जब क्लिक करूँगा उसके बाद ये मेरे को मेरी ईमेल आईडी पर एक ओटीपी सेंड करेगा। तो इन्होंने बोला कि सिक्योरिटी पिन मैच हो चुका है, ओटीपी आपके ईमेल पर भेज दी गई है। अब यहाँ पर मैं ओके पर क्लिक करने वाला हूँ। अभी जब मैं ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ तो इस टाइम पर इनकी तरफ से जो ओटीपी है वो सेंड नहीं किया जा रहा। हो सकता है थोड़ा टाइम लगे, इनकी वेबसाइट में थोड़ा सा ग्लिच भी हो सकता है, वेबसाइट इनकी थोड़ी सी हो सकता है स्टार्टिंग फेज़ में स्लो चल रही हो, इनको इन प्रॉब्लम्स के बारे में ना पता हो। बट आप थोड़ा ट्राई करने के बाद आप अपना जो वन टाइम ओटीपी होगा आप अपनी ईमेल आईडी में जाकर क्या कर सकते हैं, उसको यहाँ पर यहाँ भर देंगे। वेरीफाई करने के बाद आप पेमेंट सिर्फ आपकी सिर्फ पेमेंट वाली ऑप्शन रह जाएगी। पेमेंट करने के बाद आपका जो फार्म होगा वो कंप्लीट हो जाएगा। सो दोस्तों, मुझे लगता है कि मैंने आपको सारी जानकारी ऑलरेडी बता दी है। इनकी वेबसाइट पर थोड़ा सा ग्लिच चल रहा है जिसके कारण आपकी जो ईमेल आईडी है वो वेरीफाई नहीं हो पा रही। सो आप क्या कर सकते हैं, आप आजकल का वेट भी कर सकते हैं, क्योंकि जब तक आप ईमेल आईडी वेरीफाई नहीं करोगे तब तक आपका जो फार्म है वो आप फीस पेमेंट नहीं कर पाओगे और आपका जो फार्म है वो आगे नहीं बढ़ेगा। सो आपने थोड़ी सी वेट कर लेनी है, क्योंकि मैंने यहाँ पर दो ईमेल आईडीज़ ट्राई कर ली हैं और इनकी तरफ से जो ओटीपी है वो भेजा नहीं जा रहा। सो इसलिए आप थोड़ा सा क्या कर सकते हैं, इंतज़ार कर सकते हैं। सो इसी के साथ हम इस वीडियो को करते हैं ख़त्म। Thank you so much for watching. God bless you all.